तो दोस्तों एएलपी की भर्ती आ चुकी है और आप लोगों ने फॉर्म के लिए अप्लाई करना शुरू कर दिया होगा। और आप लोगों के बीच सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न इस बात को लेकर है कि किस जोन से अप्लाई किया जाए ताकि श्योर शॉट सिलेक्शन हो जाए और कौन से जोन है जहाँ कम कट ऑफ जाता है, हर हालत में सर जॉब लेना है, कई दिनों के बाद वैकेंसी आई है। तो यहाँ मैं बताऊँगा कि कौन सा जो है आपके लिए सेफ जोन होगा। और यहाँ मैंने जो है जोन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, एवरेज बच्चों के बीच और ब्रिलियंट बच्चों के बीच और जो है टॉपर बच्चों के बीच। तो वो साथ ही साथ मैं लास्ट में आपको मेरा फेवरेट जो टॉप थ्री जोन है जिसे मैं पसंद करता हूँ और जहाँ से मुझे लगता है कि श्योर शॉट सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि मैंने इस एग्ज़ाम को निकाला भी है 2018 में, तो मैं समझता हूँ कि कौन सा जोन जो है आपके लिए सेफ़ है, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो मैं सत्यपुरी, आप सभी का स्वागत है Puri Pathsala में। तो देखिए तीन तरह के बच्चे होंगे जो कि अभी इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करेंगे। तो पहले वो होंगे जो कि एक एवरेज बच्चे हैं और उनका मार्क्स जो है एवरेज ही आता है, लेकिन उनको हर हालत में जॉब चाहिए, चाहे किसी भी जोन में हो जाए। तो ये इस तरह के बच्चे होंगे। दूसरे हैं जो इनसे एडवांस लेवल पे हैं और इनकी तैयारी इनसे अच्छी है। और तीसरे जो है वो ब्रिलियंट है, वो सीजीएल वगैरह की तैयारी करते हैं और जो है ट्राई करने के लिए बस रेलवे में आ रहे हैं और उनको लगता है कि वो किसी भी जोन से अप्लाई कर दें तो सिलेक्शन श्योर शॉट हो जाए। तो तीनों के लिए ये बात है। तो चलिए देखते हैं पहला आपका जो टफेस्ट जोन है वो कौन सा था। तो देखिए तिरुवनंतपुरम, जहां इस बार 70 सीट है और सबसे हाईएस्ट कट ऑफ पिछले बार इसी का गया था तिरुवनंतपुरम, तो इसे मैं टफ जोन में ही गिनूंगा। उसके बाद देखिए चंडीगढ़ है, यहाँ पे भी कट ऑफ ज़्यादा जाता है और इसे बी यानी ब्रिलियंट बच्चों के लिए ओरिएंटेड जोन मैंने रखा है। छियासठ सीट इस बार यहाँ से है। पटना देखिए अड़तीस सीट है और ये भी ब्रिलियंट बच्चों के लिए है, जिनका भी ब्रिलियंट मतलब कहने का है कि अगर आप पंजाब से हैं तो आप चंडीगढ़ अप्लाई कर लें, हरियाणा पंजाब वाले। पटना वाले जो है, बिहार वाले जो है वो पटना भर सकते हैं अगर आप सोचते हैं कि आप ब्रिलियंट हैं। उसी तरह देखिए चेन्नई में भी कट ऑफ हाई ही गया था, इसे एस से मैंने डिनोट किया है। और अजमेर में राजस्थान वाले अगर ब्रिलियंट हैं तभी अप्लाई आप करें। वहीं देखिए भोपाल है, उसके बाद देखिए आपका प्रयागराज 286 सीट, भोपाल में 284 सीट और उसके बाद सिकंदराबाद 2758 सीट, यहाँ पे भी कट ऑफ हाई ही गया था पिछले बार। उसके बाद देखिए बिलासपुर 1316 सीट है, तो यहाँ पे भी ब्रिलियंट बच्चों वालों के लिए है, क्योंकि सीट ज़्यादा रहने से क्या होता है, पहली नज़र में जहाँ पे ज़्यादा सीट होता है लोग वहीं पे ज़्यादा अप्लाई करते हैं और इसी चक्कर में कट ऑफ ज़्यादा हो जाता है। तो ये जो थे मैंने 8-9 बोर्ड को मार्क कर दिया है, जहाँ पे जो भी बोर्ड आपके घर के नज़दीक है और आपकी पढ़ाई अच्छी है तो आप इनके लिए जा सकते हैं। देखिए अब आते हैं एवरेज बच्चों के लिए, ठीक है, जो कि जॉब ओरिएंटेड है और हर हालत में एग्ज़ाम चाहिए। और ये जो बच्चे हैं सबसे ज़्यादा अधिक होंगे, मान के चलिए मैक्सिमम बच्चों जो होंगे वो ये मान के चलेंगे कि मुझे हर हालत में ये जॉब चाहिए, तभी तो आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो इसमें बात करेंगे देखिए जो जोन जो है जिसमें कम कट ऑफ जा सकता है और ये सिंपल बच्चों के लिए है, ठीक है। तो देखिए बेंगलुरु जोन, यहाँ पे जो है कट ऑफ कम जाना चाहिए, 473 सीट है। फिर मुंबई देखिए 547 है और यहाँ पे भी जो है ये एवरेज बच्चों के लिए मैंने इस जोन को जो है ग्रीन कलर से रखा है।
उसके बाद देखिए कोलकाता है 345 सीट है, ये भी एवरेज बच्चों के लिए ग्रीन है, यहाँ सिग्नल आपके लिए। मालदा, यहाँ पे भी ग्रीन सिग्नल है आपके लिए, 217 सीट है। भुवनेश्वर 280 सीट है, ग्रीन सिग्नल है आपके लिए। अहमदाबाद 238, 238 सीट, ये भी जोन आप चूज़ कर सकते हैं। सिलीगुड़ी की बात करें तो 67 सीट है और ये भी ग्रीन जोन है। उसके बाद देखिए बिहार में है मुजफ्फरपुर 38 सीट, और इसमें क्या हुआ था कि एनटीपीसी का जो इसमें कट ऑफ था इस बार का, तो एनटीपीसी का लेवल 5 का जो कट ऑफ था ना इसका, या फिर किसी भी लेवल की बात करें तो वो जो है आपका अन्य बोर्डों के मुकाबले 15 से 20 नंबर तक कम चला गया था एनटीपीसी में। तो ये बोर्ड भी आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए जम्मू और श्रीनगर हमेशा कट ऑफ कम ही जाएगा यहाँ का, तो 39 सीट है और ये भी सेफ कैटेगरी के अंदर आता है, ग्रीन सिग्नल इसे भी मिल चुका है। इसके अलावा जो भी बचे हुए हैं वो सभी जो है आपके एडवांस लेवल के जो है आपको कंसीडर किया जाएगा, जो भी बचे हुआ जोन है। रांची जोन है, यहाँ पे भी कट ऑफ ठीक ठाक ही गया था। अब आपका सवाल होगा कि सर मेरा फेवरेट जोन, अगर मैं अभी आपकी तरह तैयारी कर रहा होता तो मैं किस जोन को सेलेक्ट करता। तो देखिए मेरा जो सबसे फेवरेट जोन है, और मैंने देखा था कि 2018 में सबसे कम कट ऑफ गया था, देखिए मैं इसे फर्स्ट रैंक दे रहा हूँ और ये जो है आपका एक नंबर पे है सिलीगुड़ी, ठीक है। तो सिलीगुड़ी को मैं मान के चलता हूँ कि ये एक नंबर पे फर्स्ट रैंक पे है और ये सबसे बेस्ट जोन है मेरे हिसाब से। सर सेकेंड जोन कौन सा है जहाँ मैं अप्लाई करूँ तो श्योर शॉट सिलेक्शन हो जाए, तो वो जो है आपका मुंबई के अंदर आता है। अब आप बोलिए कि मुंबई में तो कम कट ऑफ नहीं जाता है या फिर मुंबई का सीट इतना भी ज़्यादा नहीं है, तो इसकी खासियत क्या है मुंबई की, ये मैं बता दूं आपको कि यहाँ पे जो है अक्सर वेटिंग लिस्ट आते रहता है और क्लियर हो जाता है। तो मुंबई एक बहुत बड़ा जोन है, ठीक है, और ये इसका एरिया बहुत बड़ा है, इसलिए यहाँ पे सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा है। उसके बाद देखिए भुवनेश्वर है 280 सीट के साथ, तो ये मैंने थर्ड नंबर पे रखा है, ठीक है, और ये भी इंपॉर्टेंट जोन है, अगर आपको श्योर शॉट जॉब चाहिए तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। तो ये तीन जोन जो थे मेरे हिसाब से बेस्ट थे, आप देख लीजिएगा वीडियो में पॉज करके आप देख सकते हैं। और अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आपका पता होगा आपको कि सी बी टी टू जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपका जो है basic science and engineering drawing ये दोनों आने वाला है, और 40 मार्क्स का होगा और ये डिसाइडिंग होगा आपका मेरिट बनाने में। तो basic science and engineering drawing की क्लास साथ ही साथ जो है आपका एडवांस इंजीनियरिंग की भी क्लास जो है चल रही है इस चैनल में, तो चैनल के साथ जरूर जुड़ जाएँ और फ्यूचर में भी क्लास चालू हो जाएगी आपके फॉर्म भरने के बाद ही। तो आज का वीडियो यहीं तक रहा, आप ज़रूर कमेंट करके बताएं अगर कुछ कन्फ्यूज़न है। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।